हाँ जी प्यारे विद्यार्थियों, आज जापां क्लास 10 दा, जो बोड़ वलों मौडर टेस्ट पेपर पाया गयेगा, ओसनों आज जापां सौल्व करांगी तब बच्चे पहला क्वेश्चन देखो, नेम दा टाइप आफ केमिकल रियाक्शन गिवन बिलू तब बच्चे जेड़ी निचे रसाइनी करेया लिखी गई है, वो केड़ी है, C-U-S-O-4 प्लस Z-N गिव्ज Z-N-S-O-4 प्लस C-U तब जदो असी कॉपर सलफेट दे कोल दे विचे जिंक पॉने आ, तब जिंक सलफेट बन दे ते कॉपर बाहर निकल दे तब बच्चे है केड़ी करेगी, कंबिनेशन रियाक्शन संयोजन करेया, डिस्प्लेस्मेंट रियाक्शन विस्थापन करेया, डिकम्पोजीशन रियाक्शन विखंडन करेया, जाँ डबल डिस्प्लेस्मेंट रियाक्शन दोहरा विस्थापन करेया हाँ जी बच्चे तुझी देखो एस किरिया दे विच जिड़ा जिंक है जिंक कॉपर नाड़ों जादे किरिया शीर होन करके जदों कॉपर सलफेट दे कोल दे विच आपस जिंक पामागे ता जिंक ने copper sulfate देखो ओदे विचों copper नो बाहर कर देना है ते आप उसने किया sulfate देना जाके zinc sulfate बना लेना है ते copper बाहर आजेगी तब अच्चे एक केड़ी reaction हुई एक केड़ी किरय हुई तब अच्चे एक किरय हुई displacement reaction जां विस्थापन किरया हाँ जी आगला question देखो When magnesium ribbon is burned in the air a white substance is obtained What is its name? तब अच्चे जदू असी magnesium ribbon नूं हवा विच जलोने हा ता एक चिट्टे रंग दा पदार्थ बन दा है ता ओस चिट्टे रंग दे पदार्थ नूं की कहा जन दा है magnesium carbonate, magnesium oxide, magnesium sulfide जा magnesium chloride तब अच्चे जदू असी magnesium ribbon नूं हवा दी मजूद्गी दे विच जलोने हा ता जिट्टे रंग दा पदार्थ बन दा है का ओस दा की नाम है magnesium oxide तब अच्चे जबाब की है option B हाँ जी बच्चे अगला question देखो what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron fillings take the correct answer तब अच्चे सवाल है की होंदेगा जदू असी लोहे दे चूरे दे विच्च hydrochloric acid पौने हा hydrogen gas and iron chloride are produced no reaction takes place कोई किर्यान नहीं होंदी iron salt and water are produced iron दा salt बन दे ते नाड कियेगा पानी पहला होंदे तब अच्चे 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 जबाब कियेगा के जदू असी लोहे दे चूरे दे विच्च हलका हाइड्रो क्लोरिक तजा पौने हैं तक की होंदेगा हाइड्रोजन गैस अते आइरन कोड़ाइड बन देने हाइड्रोजन गैस और आइरन कोड़ाइड आर प्रड्यूस्ड तब अच्ची रच सेही जबाब है उप्शन ए हाँ जी अगला क्वेस्टन देखो बच्चे जदों असे पानी दा बिजलेई अपकटन कर दियां ता उदों ऑक्सीजन अते डैस गैस बन दियां उक दुजी गैस केड़ी है नाइट्रोजन ओजोन हाइड्रोजन जा मिथेन तब असे जान दियां के जदों असे पानी दा बिजलेई अपकटन कर दियां ता एक अक्सीजन गैस बन दिया है ते दूसरी गैस के डी बन दिया है बच्चे हाइड्रोजन ते दा सही जबाब है ओप्शन C हाँ जी अगला क्वेश्चन देखो हाँ जी बच्चे अगला क्वेश्चन है अपना वाट इस दा कैमिकल फॉर्मुला ओफ लाइम वाटर तब अच्चे लाइम वाटर जड़ा चूनने दा पाणी है ओस दा रसाइनिक सूतर की है CAOH2, CAOH3, CAO जा CO2 तब अच्चे लाइम वाटर जा चूनने दे पाणी दा रसाइनिक सूतर की हैगा CAOH2 ते दा सही जबाब है ओप्शन A हाँ जी अगला क्वेश्चन देखो In the modern periodic table Which are the metals among the first 10 elements तब अच्चे जड़ी नमी आधुनिक अवर्ती सार्नी है ओस आधुनिक अवर्ती सार्नी दे विच पहले 10 तता दे विचों केड़े ताता हन सोडियम ते मेगनीशियम जेंक ते कॉपर लिथियम ते बेरिलियम जाँ पोटाशियम ते कैल्सियम तब अच्चे एदा सही जबाब कीएगा के आधुनिक अवर्ती सार्नी दे विच पहले 10 तता दे विचों केड़े ताताने जणिया ताताने ते दा सही जबाब है बच्चे आप्शन सी लिथियम एड बेरिलियम हाँ जी बच्चे अगला क्वेश्चन देखो विच लॉओ अफ क्लासिफिकेशन इज नोन एज लॉओ अफ ऑक्टेव्स ता बच्चे इना दे विचों केड़ा नियम है जिसनू अस्टक दा नियम केहा जन्द है डाबनेर्ज लॉओ न्यू लैंड्स लॉओ मेंडलीव्स लॉओ या मौडन प्रियोडिक लॉओ ता बच्चे इना दे विचों केड़ा नियम है जिसनु आश्टक दा नियम कहा जन्द है डाबनेर दा नियम न्यू लैंड्स दा नियम मैंडलीव दा नियम जाँ आदुनिक अवर्ती नियम तब बच्चे दा सही जवाब कियेगा इना दे विच्चों केड़े नियम नू अपा लाओ आफ ओक्टेव्स जाँ आश्टक दा नियम कहने हा तेरा सही जवाब है बच्चे आप्शन बी नियू लैंड्स लाओ जा नियू लैंड्स दे नियम नू आश्टक दा नियम केहा जन्द है हाँ जी बच्चे अगला क्वेस्चन देखो इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन ओफ एन एलिमेंटेज तू एट सेवन दा एटोमिक नंबर ओफ दिस एलिमेंटेज हाँ जी बच्चे कोई तात्य है जेजदी इलेक्ट्रोनिक कंफिग्रेशन की निया है दो आठ साथ ता ओस दा प्रमानू आंक किन्ना होएगा दास सत स्तारा जा ग्यारा तब अच्चे दा प्रमानू आंक किन्ना होएगा देखो आठ ते दो दास ते साथ स्तारा तब अच्चे दा सही जवाब गियेगा ओप्शन सी सेवन्टीन हाँजी अगला क्वश्चन देखो identify the group which is not a Dabner's triad तब चे एनना देविचो देखने हैगा अपाने भी केडा ग्रुप हैगा जेडा Dabner दी तिकड़ी नहीं बनोदा हाँजी अगला क्वश्चन देखने भी केडा ग्रुप है जेडा Dabner दी तिकड़ी नहीं बनोदा ता A है option B Beryllium Magnesium Krypton हाँजी अगला क्वश्चन देखो next question हाँजी where should an object be placed in front of concave mirror so that the image formed is virtual and erect तब चे अवतल दरपन दे सामने सानू वस्तू नू कित्थे रखना चाहिए ताकि वस्तू दा जो प्रतिभिंब है ओहो अबासी बने अते सिद्धा बने at focus focus दे उपर between F and P focus अते pole दे विचकार between C and F एदे center of curvature दे focus दे विचकार जा वकरता केंदर अते focus दे विचकार at infinity ठीक है जा अनन्त दे तब चे अवतल दरपन दे सामने असी वस्तू नू कित्थे रखीए कि उसना प्रतिभिंब जेड़ा है अबासी अते सिद्धा बने तो इसना सही जवाब किया है इसना सही जवाब है बच्चे option B between F and P F अते P दे विचकार हाँ जी अगला question देखो no matter how far you stand from a mirror your image appears erect the mirror is likely to be हाँ जी बच्चे question की है के दरपन तो तुसी जिन्नी मर्जी दूरी ते खड़ो तो अड़ा जड़ा प्रतिभिंब है ओ हमेशा सिद्धा बनेंगा ता ओ दरपन केड़ा हो सकता है only plane mirror समतल दरपन only concave mirror अवतल दरपन only convex mirror उतल दरपन either plane or convex जहां समतल दरपन जहां उतल दरपन ता बच्चे यह दा सही जवाब कियेगा यह दा सही जवाब हैगा option D either plane or convex mirror जहांता हो समतल दरपन हो सकता है जहां फिर किया हो उतल दरपन हो सकता है हाँ जी बच्चे next question देखो अम्रता देवी बिश्णोई sacrificed her life to protect the हाँ जी अम्रता देवी बिश्णोई ने अपनी जिंदगी जड़ी है किस देली sacrifice कीती सी palm trees खेजरी trees salt trees teakwood trees तब चे इनना देविच्चों जड़ा है अम्रता देवी बिश्णोई ने किनना द्रख्ता नूँ बचाउन दे ली अपनी जिंदगी दाते लाई सी तेदा सही जवाब है बच्चे option B खेजरी trees जाँ खेजरी द्रख्ता दे बचा लेई हाँ जी आगला question देखो find the power in diopter of a concave lens whose focal length is 2 meter तब च्चे हुना अपनू एक अवतर lens देता हैगा जेज़ी focus दूरी किनी है 2 meter तब च्चे पावर देखनी है किनी है तब च्चे power जाए दी शक्ती के से ब्राबनू दियेगी एक बटा focal length जा एक बटा focus दूरी दे ते बच्चे असी Cartesian chain परंपरामतों भी जान दे हैं कि जेड़ी उत्तर lens जा जेड़ा एस दी focus दूरी की होगी रिनात्मक होगी जानी negative होग तब एथे जैसी value पर रके देखिए 1 by minus 2 तब जवाब आजेगा बच्चे ओ किनना होगा minus 0.5 तब जवाब है minus 0.5 D diopter हाँ जी अगला question देखो the focal length of a convex lens is हाँ जी जेड़ा उत्तर lens है उस दी focus दूरी की होगी होगी है positive तनात्मक negative रिनात्मक zero सेफर जान डी none of these इना विच्चों कोई नहीं तब अच्चे कार्टीजन चेन परंपरामातों सानू पताएगा के जेड़ा उत्तर lens होगी होगी है तान जेड़ा उत्तर lens है उत्तर lens दी focus दूरी जड़ी होगी होगी है तनात्मक तेड़ा सेही जवाब है option A positive हाँ जी बच्चे अगला question देखो the human eye forms the image of an object at its हाँ जी बच्चे जड़ी मनुखी आखे है उहो वस्तु दा प्रतिविंब कि थेव्णों दिया है cornea, iris, pupil, जाँ retina हाँ जी बच्चे मनुखी आखेज़ी ओहो वस्तु दा प्रतिविंब कि थेव्णों दिया है तेड़ा सेही जवाब है option D retina हाँ जी अगला question देखो the human eye can focus objects at different distances by adjusting the focal length of the eye lens this is due to तब चे मनुखी आखेज़ी एह अलग अलग दूरियां ते पहियां वस्तु दा प्रतिविंब बना सकती है retina देखे ता यह अपने आख़दा लेंज है उस दी फोकल दूरियां बदा अख़टा सकती है ता यह किस करके कर सकती है प्रेस बायोपिया, एकामुडेशन, नियर साइटिडनेस जा फार साइटिडनेस तब चे जड़ी मनुखी आखेज़ी जड़ा अपना आई लेंज है उस दी फोकस दूरियां किस तरह पता अख़टा सकती है तेरह सही जवाब चे एकामुडेशन करके तेरह सही जवाब किया है, आप्शन भी एकामुडेशन हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखो लेबल दा पार्ट डी इन दा गिवन डायग्राम आफ हुमन आई तब बच्चे जड़ी ये मनुखी आख दा चित्र दखाया गयागा एस दे विचलन डीप आगया, एक की है तब बच्चे तुसी ये इस चित्र दे विचल देख सकते हूँ एस जड़ीप आगया, एक की हैगा आईरस तरह सही जबाब है, option B, आईरस हाँ जी, अगला question देखो The least distance of distinct vision for a young adult with normal vision is about 25 meter, 2.5 centimeter, 25 centimeter जा 2.5 meter तब बच्चे, सपस्ट द्रिष्टी दी नियूंतम दूरी किन्नी हों दिया है तरह सही जबाब किया बच्चे, option C, 25 centimeter हाँ जी, अगला question देखो identify the following instrument हाँ जी बच्चे, एक की चीज दिखाई गया है electromagnet, generator, motor और solenoid तब बच्चे, एक की चीज दिखाई गया है हाँ जी, एक की चीज है, एक है solenoid तरह सही जबाब है, option D, solenoid हाँ जी, बच्चे, solenoid होंदा की है, एक है तारा देक, कुंडल होंदेगा तरह सुन उसी की गया है, solenoid हाँ जी, अगला question देखो which of the following terms does not represent electrical power in a circuit तब बच्चे, एना दे विच्चों केड़ा formula गा, जीड़ा की बिजली शक्ती नूँ परदर्शित नहीं करदा आई स्केर आर, आई आर स्केर, वी आई याँ वी स्केर आर हाँ जी, बच्चे, एना दे विच्चों देखो आई स्केर आर, एवी बिजली शक्ती नूँ परदर्शित करदा वी आई, एवी बिजली शक्ती नूँ परदर्शित करदा बजली शक्ती नूँ प्रदर्शित करते तां इना दे विच्चों वो केड़ा फार्मूल येगा जिड़ा बिजली शक्ती नूँ प्रदर्शित नहीं करते तां इसगी जवाब है बच्चे option B i are square हां जी अगला question देखो Find the equivalent resistance When the registers of resistance 3 ohm and 6 ohm are connected in parallel हाँ जी बच्चे हुन आपने जदों 10 ohm अते 6 ohm दे प्रतिरोध समानांतर विच जोड़ेगे ने तक कुल प्रतिरोध किन ना हुगा तक बच्चे सी किस तरह कुल प्रतिरोध किस तरह कर सक दिया क्योंकि इसी जान दियांगे जदों प्रतिरोधा नों समानांतर विच जोड़े गया तक उसनों कुल प्रतिरोध कर दे ना फार्मला की इनदा है 1 by r is equal to 1 by r 1 plus 1 by r 2 तक एथे बच्चे 1 by r किस दे ब्राबर होगा 1 by 3 plus 1 by 6 तक जैसी इसनों solve करांगे तक एथा जिड़ा आपने कोड़े जवाब आजेगा ओक ना होएगा 1 by r 6 3 by r किस दे ना फार्मला की आपने कोड़े 1 by r किस दे ना फार्मला की आपने कोड़े किस दे ब्राबर हो जेगा 2 ohm दे तब बच्चे इदा सही जवाब करना जेगा जे विच किस दरा लिख सागदे या ता एक किलो वाट का अंटेनू किनने जूर्स दे ब्राबर हो जेगा तब बच्चे 3.6 x 10 रेस दे पाबर 6 जूर्स दे ब्राबर तब बच्चे अगला क्वेस्चन देखो विच ओफ दे फॉलोईग आर इन्वाइर्मेंट फ्रेंडली प्रैक्टिस तब बच्चे इना दे विचों केडिया ने जिडे वातावर्न पक्खी तरीके ने कैरिंग क्लोथ बैग्स टू पुट परचेजिज इन वाइल शॉपिंग खरीदारी करते समय सानू अपने नाल कप्ड़े दे बैग ले जाने चाहिंदेने स्विचिंग ओफ अन्निससरी लाइट्स एंड फैंस जरूरत ना होनते लाइट आते पक्खे बंद करने चाहिंदेने वाकिंग टू स्कूल इंस्टेड अफ गेटिंग यूर मदर टू ड्रॉप यू अनर स्कूटर स्कूल नू पैदल जाना स्कूल नू पैदल जाना तो हाटी मां द्वारा तो अनू स्कूटर ते ना छटके तो हाटे ज्वारा स्कूल पैदल ही जाना जहां all of the above, जहां एह सारे ही तरीके ने जड़े सही ने, हाँ जी बच्चे एना दे विच्चो तुछी देख सागते हो कि option A, B, C, ए तिन्ने ही तरीके ने जड़े सही ने, कि सानू खरीदारी कारते समय कपड़े दे बैग ले जाने चाहिने ने, पक्खे आते लाइटा ने, जदों जुरूरत ना होवे तो बंद करने चाहिने ने, ते सानू कियागा, स्कूटर ते जानती था, ते सानू कियागा, पैदर ही स्कू जाना चाहिने था, तब अच्चे एदा सही जवाब किया जेगा, option D, all of the above, हाँ जी next question, factors on which the resistance of a conductor depends, तब अच्चे ओ केड़े कारक न जिनना दे होते किसे चालक दा प्रतिरोध निरपर करता है, on its length, चालक दी लंबाई दे उपर, on its area of cross section, चालक दे एरिया उपर, on the nature of its material, चालक किस पदार्थ दा बनेंगा, उस दे सुबहा उपर, जान all of these, जान सारें दे, तब अच्चे इनना सारे ही कारका होते हैं, जिनना चालक दा प्रतिरोध है, उन निरपर करता है, तब अच्चे दा सही जबाब किया जेगा, option D, all of the above, अगला question देखो, the image which is formed behind the mirror is, real image, virtual image, partial image, और blue image, तब अच्चे जेडा प्रतिभिंब, दरपन दे पिछे बन दे, ओस प्रतिभिंब न वसी की गन्या, वास्तविक प्रतिभिंब, अबासी प्रतिभिंब, जान partial प्रतिभिंब, जान blue image, जान नीला प्रतिभिंब, तब अच्चे जेडा प्रतिभिंब, दरपन दे पिछे बन दे, ओस प्रतिभिंब न वसी की गन्या गे, वर्चुल इमेज, जान अबासी प्रतिभिंब, अबासी प्रतिभिंब न वसी प्रतिभिंब, अबासी प्रतिभिंब न वसी प्रतिभिंब, अबासी प्रतिभिंब जहां वर्चुल इमेज तेरह सही जवाब किया है option B हाँ जी अगला question देखो from the list given below pick the item that is not a natural resource हाँ जी बच्चे नीचे जड़ी है list दिती गई है ओस्दे विच्चों ने अपने ओ आइटम ओ चीज चकनी है जड़ी की कुदरती सरोत नहीं है soil, मिटी, water, पानी, electricity, बिजली, air, हवा ता बच्चे एन ना दे विच्चों केड़ी चीज है जड़ी कुदरती सरोत नहीं है ता ए है option C electricity हाँ जी अगला question देखो what should be the minimum speed of air to generate electricity by a wind energy farm ता बच्चे जड़ा पौन ओर्जा फार्म है ओसनू बिजली पैदा करन दे ली कटो काट हवा दी किन्नी रफ्तार होनी जरूरी है 10 किलो मेटर पती कंटा 5 किलो मेटर पती कंटा 8 किलो मेटर पती कंटा जा 15 किलो मेटर पती कंटा ता बच्चे हो कटो काट हवा दी रफ्तार किन्नी होनी चाहिनी है जड़ी की पॉन ऊर्जा फार्म देविच बिजली पैदा कान देली जरूरी है तेरा सही जवाब है option D 15 km per hour हाँ जी अगला question देखो Why do we need to use our resources carefully तब चेस सानू अपने जड़े स्रोत ने उना नू त्यानल बरतन दी ज़रूरत क्यों है Because they are not limited Because they are not unlimited क्योंकि हो मुक्रण जोग सोमे ने Because their demand is increasing at an exponential rate क्योंकि नदी मांग जड़ी बहुत तेजीनल बद रही है Environment is polluted during extraction of these resources एना स्रोता नू कड़न दे लेई वातावरंदा परदूशन होंदा है जां option D all of above तब चेस सानू जड़े साड़े स्रोत ने कुदरती स्रोत ने जड़े ओना नू त्यानल क्यों बरतना चाहींदेगा तब चेस अगला question देखो identify the second consumer in the food chain तब चे पोजन लड़ी दे विच्च दूजे दर्जे दे खप्तकार केड़े हन grass, grass ओपर, frog, snake तब चेस दूजे दर्जे दे खप्तकार केड़े होगे देखो जड़ा grass है यह ता producer होगे ता उत्तपादक होगे तब चेस अगला grass नूँ कौण खा रहे है grass ओपर ता यह पहले दर्जे दे खप्तकार होगे grass ओपर नूँ कौण खा रहे है frog ता बच्चे जड़ा frog है यह दूजे दर्जे दे खप्तकार होगे तैसे सही जवाब कियेगा जिड़े secondary consumer जहां दूजे खप्तकार केड़े ने पोजन जाल दे विच जहां food chain दे विच secondary consumer जहां पोजन लड़ी दे विच दूजे consumer केड़े ने तैसे सही जवाब बच्चे option B frog हाँ जी अगला question देखो हाँ जी अगला question है the phenomena of electromagnetic induction is हाँ जी बच्चे बिजली चुम्ब की प्रेरण है जिड़ा वो की होंदा है the process of charging a body किसे वस्तो नों चार्जिद करना the process of generating magnetic field due to a current passing through a coil किसे चालक तार विच्चों दी current लंगा उनते चुम्ब की खेतर पैदा करना producing induced current in a coil due to relative motion between a magnet and the coil जाँ फिर किया बच्चे चुम्बक अते तार दे विच गती करके तार दे विच current पैदा करना जाँ option D the process of rotating a coil of an electric motor जाँ फिर बिजली motor दी जड़ी coil है उसनों कमोना ता बच्चे यदा सही जवाब कियेगा कि the phenomenon of electromagnetic induction is यदा सही जवाब है बच्चे option C producing induced current in a coil due to relative motion between magnet and the coil ता बच्चे बिज़ चुम्बक की प्रेरण की होँदेगा एक तार दे विच current पैदा करना ओस दे नेडे जादा चुम्बक नों ते जीना कमा मांगे जा चुम्बक दे नेडे अपा तार नों ते जीना कमा मांगे ता भिर किया तार दे विच किया बच्चे बिजली पैदा होजेगी करंट पैदा होजेगा हाँ जी अगला question देखो which of the following groups contain only bio-degradable items तो बच्चे इना दे विच्चों इना जो केड़ा group है जीदे विच्च जिड़ा है जैव विकाटन्शील आइटम जैव विकाटन्शील पदार्थ ने grass flowers and leather का full अते चमड़ा grass wood and plastic का लकड़ी अते प्लास्टिक fruit peels cake and lime juice फुला दे छिलके cake अते lime the juice जाँ cake wood and grass जाँ cake लकड़ी अते का तब अच्चे इस दे विच्चों जे तुसी देखोंगे ता है इस दे विच्च grass flower ते leather AV bio degradable है fruit peels cake and lime juice AV bio degradable है ते cake wood and grass AV bio degradable है तब अच्चे question दे मताबिक जे आपा देखिए ता है A, A, C ते D इना तिनना दे विच्ची bio degradable जाँ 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 विका टनशीर पदार्थ ने जड़की जड़ी option B है इस दे विच्च कियागा इस दे विच्च दे प्लास्टिक है इहें जैव विका टनशीर पदार्थ नहीं है पर इना ने question जिड़ा पुछेगा वो पुछेगा कि which of the following groups contain only bio degradable items ता इना दे विच्च आपाने ओ चुन्डे ने जिनना दे विच्च जैव विका टनशीर आइटम्स ने जैव विका टनशीर पदार्थ ने ता बच्च दे मताबिक देखा जावी ता इता सही जवाब आएगा A, C, T, D ता जे बच्चे एहाजा question तो आपनो पेपर दे विचाओंदा है ता उत्थे हो सकता है option लिखी होए option A, C, D ता तुझी ओथे टिक लगोना हैगा जे ना जो कोई होर लेका होना हैगा ता ओधिसा आपना जे fruit, peel, cake and lime juice होब ता उत्थे टिक लगा देना जे grass flower ते leather होए ता ओप्शन ते टिक होएगा जे cake wooden grass होए ता ओप्शन ते टिक होएगा पर जे बच्चे एसे तना दा ही question होँदा है ता एदे विच्चों एक होर option बन दिया है कि option A, C and D ता तुझी ओश्दे होते टिक लगोना हैगा हाँ जी अगला question देखो The quality of environment can be improved हाँ जी असी अपने वातावरंदी गुनवत्ता नूं बदा आ सकते हैं कि में Deforestation द्रखता दी कटाई करके Overuse of natural environment कोदरती वातावरंदी ज़्यादा वर्तों करके Soil erosion पूंखोर नाल जहां option D conservation जहां वातावरंदी सुरख्याद नाल तहरे विच्चों पुच्चे सही जवाब कियेगा इधा सही जवाब है पुच्चे option D conservation जहां सुरख्याद करके हाँ जी पुच्चे अगला question देखो The essential difference between an AC generator and a DC generator is that तहाँ उन question है के AC generator अथे DC generator देविच मुख फर्क की है AC generator has an electromagnet while a DC generator has permanent magnet कैने जीड़ा AC generator है एस देवितना बिजली चुम्बक है जरकी DC generator देविच एक permanent चुम्बक है DC generator विच generator higher voltage तक कैने जीड़ा DC generator है एहे ज्यादा voltage पैदा करता है AC generator will generate higher voltage ओप्शन सी है कि AC generator जीड़ा A जादे voltage पैदा करता है जाँ option D AC generator has slip rings while the DC generator has commutator तब अच्चे एदा सही जवाब किया है एदा सही जवाब है option D कि AC generator अथे DC generator देविच मुख फार्क किया है कि AC generator कोड़े slip rings होंदे ने जरकी DC generator कोड़ किया है commutator हाँ जी अगला question देखो A solar water heater cannot be used to get hot water on तब अच्चे जड़ा सूर्जी पाणी heater है एशनू असी गरम पाणी लैंद लेई कदों नहीं वर्त साकदे और a sunny day जिस दिन सूर्जी निकला होवे a cloudy day जिस दिन बदड़ होण a hot day जिस दिन गर्मी वाणा दिन होवे a windy day जिस दिन हवामा चालती होण तब अच्चे solar water heater जान सूर्जी पाणी heater है जिड़ा एशनू असी गरम पाणी लैंद लेई कदों नहीं वर्त साकदे जदों बद्दल छाय होण तब अधा सही जवाब किया अबच्चे option B a cloudy day हाँजी अगला question देखो the chip को अंदोलन originated from तब जड़ा बच्चे चिप को अंदोलन होया सी यह कित्थों शुरू होया सी हिमाचल परदेश, गरवाल, राजस्थान, या मध्या परदेश हाँजी बच्चे जड़ा चिप को अंदोलन जड़ा शुरू होया सी यह शुरू होया सी गरवाल तो तेरा सही जबाब है option B गड़वाल इहें गड़वाल दे रौनी ना दे पिंड़तों शुरू हो ऐसी तेरा सही जबाब के बच्चे option B गड़वाल हाँ जी अगला question देखो The device used for producing electric current is God हाँ जी बच्चे ओ उपकार्न जेड़ा बिजली current पैदा करता है जेनरेटर, गलवेनोमीटर, एमोमीटर जा मोटर हाँ जी बच्चे ओ केड़ा उपकार्न जेड़ा बिजली पैदा कर देगा तो जेड़ा की नाम है जेड़ा सही जबाब है जेनरेटर जेड़ा सही जबाब है option A जेनरेटर हाँ जी अगला question देखो Which of the following correctly describes the magnetic field Near a long straight wire हाँ जी बच्चे तार दे आले द्वाडे चुम्ब की खेतर बारे इना दे विच्चों केड़ी लाइना जेड़ी हो सही जानकारी दे रही है option A the field consists of straight lines perpendicular to the wire की जेड़ा है magnetic field है एस straight lines दी बढ़ीं दिया जेड़ी की तार दे बिलकुल perpendicular ने option B the field consists of straight lines parallel to the wire जेड़ी है magnetic field है पैरलल लाइन जा समानांतर रेखामादी बढ़ीं हों दियागी तार दे समानांतर हों दियाने option C the field consists of radial lines originating from the wire की जेड़ी है magnetic field है radial lines रहीं पैदा हों दियागी जाँ फिर की है option D the field consists of concentric circles centered on the wire जाँ फिर केड़ी magnetic field है एह कीएगा तार दे आले द्वाडे circles दे रूप दे बिच पैदा हों दियागी ता एदा सही जबाब किया बच्चे option D the field consists of concentric circles ता एह का अर्ध गोड़ें दे रूप दे बिच हों दियागी तार दे आले द्वाडे the field consists of concentric circles centered on the wire ता बच्चे एदा सही जबाब किया option D हाँ जी अगला question देखो most of the sources of energy we use represent stored solar energy ता बच्चे ओर्जा दे काफी सारे सों में जड़े सी बर्त दियाँ उनना दे विच्च सूर्जी ओर्जा सिद्धे जाँ सिद्धे रूप दे विच्च स्टोर होई हों दियाँ which of the following is not ultimately derived from the sun's energy ता इखना दे विच्चों तो हो केड़ी ओर्जाएगी जरी सूर्जी ओर्जातों नहीं पैदा हो रही wind energy, pond ओर्जा, nuclear energy, नुकलीर ओर्जा, biomass जाँ जीव पहूंच जाँ none of the above तब अच्छे एना दे विच्चों हो केड़ी ऊर्जा है जड़ी सूर्जी ऊर्जा तो हो पैदा नहीं हो रही तब सही जवाब किया बच्छे आप्शन बी नुकलियर एनर्जी जा नुकलियर ऊर्जा हाँ जी अगला क्वेश्चन है At the time of short circuit The current in the circuit तब अच्छे जदों short circuit होंदाएगा ता circuit दे विच्चड़ा current है उन्हों की हो जन्दा है Reduces substantially हो काट जन्दा है Does not change हो ते कोई फरक निपेंदा Increases heavily बहुत जादा वर जन्दा है जहां very continuous लगातार बहुत जा रहन्दा है तब अच्चे जदों short circuit होंदाएगा ता तार दे विच्चड़ा current है जेड़ा उन्हों की हो जन्दा है वो जादा वर जन्दा है तेरह सही जवाब है Option C Increases heavily हाँ जी अगला question देखो Which of the following is not an example of biomass energy source हाँ जी इना दे विच्चों केड़ा गाजेड़ा जीव पुंज दा उर्जा सरोत नहीं है Wood, Gober Gas, Nuclear Energy जाँ कोल तब अच्चे इना दे विच्चों केड़ा गाजेड़ा जीव पुंज जिस दा सोर्स जीव पुंज नहीं है Wood, लकरदा भी सोर्स जीव पुंज है Gober Gas, Gober Gas दा सोर्स भी जीव पुंज है Coal, कोले दा सोर्स भी जीव पुंज है तइना दे विच्चों की दा सोर्स जीव पुंज नहीं है ता ओ है nuclear energy ता बच्चे दा सही जवाब किया जुगा कि which of the following is not an example of biomass energy source यह ना चो केड़ेगा जी दा source जी पुझ नहीं है ता बच्चे दा सही जवाब बच्चे nuclear energy जा nuclear उर्जा हाँ जी बच्चे आज जा पाने जीड़ा अपना पंजाब स्कूल सिख्या बोर्ड दी वेबसाइट दे उत पर जीड़ा दसमी कलास दा टार्म वान दा सैंपल बेपर पाया हुया है आज आपने उस सैंपल बेपर सौल्व कीता है तब अच्चे उम्मीद कार दियां के तो अनू एस सैंपल बेपर दे सारे सही उत्रपता लागे होंगे ता आज जी इस वीडियो नू देखन दे लेई तो अड़े सावदा बहुत बहुत तनवाद